दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम यहां चर्चा करेंगे Vodafone आइडिया के बारे में, क्या हो रही है फंडिंग की बातें, उसके बारे में एक्सक्लूसिव खबर लेके आए हैं। और ये खरीदने का बहुत अच्छा मौका है दोस्तों। वैल्यूएशन की दृष्टि से हम एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं कि कितना बढ़िया मौका आपको मिल रहा है ये कोड़ियों के दाम पर। आइए चलकर शुरुआत करते हैं इस स्टॉक के बारे में। तो अगर हम सबसे पहले बात करें जो हमारे पास न्यूज है, तो देखिए न्यूज के accordingly telecom operator Vodafone Idea ने बातें शुरू कर दी है US based private equity company के मेजर केकेआर के साथ में एंड क्राइले ग्रुप के साथ में। वो वहां से दो से ढाई बिलियन यूएस डॉलर, करीब करीब चौदह से अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की बात कर रहे हैं। उनको चाहिए सिर्फ दस हजार करोड़, बट ज्यादा ले रहे हैं ताकि आगे आने वाले समय के लिए भी एजीआर ड्यू उनका पूरा कर सके। आपको पता ही होगा एक साल के एजीआर ड्यू के लिए करीब करीब पांच हजार रुपए देने हैं, पर उसके बारे में कोर्ट के साथ में दावा किया गया है, वहां पर हो सकता है वो भी कम हो जाए, जो कि एक बहुत पॉजिटिव न्यूज रहेगी अगर ऐसा होता है। उसकी भी खबर आगे बताएंगे आपको यहां पर। तो यहां पर अगर देखेंगे तो उन्होंने convertible instrument after big ticket fund raising with Oak Hill consortium fell through, जो हमने पुराने वीडियो में बताया था कि उनकी डिस्कशन जो ओक हिल थ्रू के साथ में है वो कंप्लीट नहीं हो पाई है, क्योंकि वहां से दोनों के बीच में जो सिक्योरिटी और कंफर्मेशन का था और डिफॉल्ट केस में क्या होगा वो सब बातें सेटिस्फाई नहीं हो पाई, इसलिए ये डिस्कशन पूरी तरह से मटेरियलाइज नहीं हो पाया है। अब यहां पर चलकर जो एजीआर ड्यू है fifty eight thousand crore का जो इनके पास में अप्रोक्सीमेटली है, उसको दस साल में अगर डिवाइड करेंगे तो पांच हजार करोड़ के आसपास की पर ईयर इनको पे करना पड़ेगा। अब देखिए यहां पर दोनों प्रमोटर मिलकर यहां पर कह रहे हैं कि to pump in some money to enhance their comfort level, और इतने लो लेवल पर वो अपनी इक्विटी को भी डाइल्यूट नहीं करना चाह रहे हैं, इसलिए वो यहां पर दस रुपए पर नहीं बेचना चाहते हैं। तो समझिए जब प्रमोटर खुद से नहीं बेचना चाह रहे हैं तो आप क्यों उसको बेचेंगे, आप उसको रखे रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया ग्रोथ रहेगी। जैसे जैसे कस्टमर इनके इंप्रूव होने शुरू होंगे, इन्होंने बहुत सफल प्रयास किया है पिछले छह महीने से। अगर आप देखें तो अपलोड और डाउनलोड स्पीड में ये एक बहुत अच्छा मौका मिल रहा है आपको। यहां पर दोनों के company का बात चल रही है कि अपलोड और डाउनलोड स्पीड में ये नंबर वन है। दोनों तरह से देखा जाए, स्पेशली एनसीआर रीजन में, चाहे आपको स्पीड अपलोड करनी है, चाहे कोई मूवी अपलोड करनी है या फिर मूवी डाउनलोड करनी है या फिर ये हमारा वीडियो ही देखना है, तो Vodafone Idea is number one in last six months wherever the five four G circles are there. Channel का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखना दोस्तों। अब देखिए दूसरा बड़ा खुलासा आपके लिए करेंगे। इसमें Vodafone आइडिया ने यहां पर एजीआर केस का जो चल रहा है उसकी कोर्ट हियरिंग चल रही है, उसके चलते हुए जो डिस्कशन हो रहा है उसमें बताया गया है कि Vodafone आइडिया और एयरटेल दोनों ने क्लेम किया है कि जो कैलकुलेशन की गई है उसमें एरर है, कुछ पेमेंट जो ऑलरेडी कर चुका है उसके ऊपर इंटरेस्ट फिर से कैलकुलेट किया गया है और इस तरह से पेनल्टी और इंटरेस्ट मिलकर उनका जो एक्चुअल ड्यू अमाउंट है वो गलत हो जा रहा है कंपेयर टू जो एक्चुअल अमाउंट होना चाहिए उन लोगों का।
तो इस सब के चलते हुए ये एक बड़े लेवल की डिस्कशन चल रहा है। अगर हम बात करें एजीआर ड्यू के बारे में, सुबह दस बजे के, साढ़े दस बजे के आसपास उनका डिस्कशन हुआ है। डबल काउंटिंग की बात की गई है और डबल काउंटिंग के चलते हुए इन्होंने बताया है कि लॉन्ग टर्म में ये यहां से इसको बढ़िया तरह से काम कर सकते हैं, जिसके चलते हुए ये एक लॉन्ग टर्म में आइडिया और वोडाफोन साथ-साथ में आपका एयरटेल के लिए बढ़िया खबर है। जो कंसोलिडेशन केस है likely to be adjourned as per reports, और यहां पर ये मैराथन केस चलेगा फॉर द एंटायर डे, और इसमें जो डिस्कशन किया गया है ऑलमोस्ट 50% एरर बताई गई है कैलकुलेशन के अकॉर्डिंगली। अगर ऐसा होता है तो करीब करीब 30,000 करोड़ के आसपास Vodafone आइडिया का ड्यू है जो पे करना पड़ेगा, और ये आगे चलकर लॉन्ग टर्म में इनको बड़ी अच्छी पोजीशन में लेके आएगा, क्योंकि डेप्ट कम होगा, ऑफ कोर्स ड्यू कम हो जाएगा तो डेप्ट भी कम होगा, और इसके चलते हुए इन्होंने यहां पर आगे आने वाले समय में ग्रोथ की दृष्टि से ये बढ़िया काम करेंगे आपके साथ में मिलकर। तो हमारे हिसाब से ये एक बहुत बढ़िया पहल है जहां पर आपको इसको अपने पास रखना चाहिए, जो कि लॉन्ग टर्म में ये एक मल्टी बैगर स्टॉक बनेगा। हमारे जो टारगेट है वो भी बहुत एग्रेसिव है, बहुत बड़ा टारगेट है इसका, वो हम आगे बताएंगे आपको। अब देखिए यहां पर जो रेगुलेटर्स हैं, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के रेगुलेटर्स से बात कर रहे हैं कि उन्होंने, क्योंकि 5G का अपटिक अच्छा नहीं हो रहा है तो इसलिए DOT has asked regulator to lower the price, minimum price for auction, क्योंकि काफी समय डायरेक्टली अगर आप इतना हाई प्राइस रखेंगे तो अलग-अलग कंपनी उसमें अफोर्ड नहीं कर पाएंगी और इसलिए उनका बिडिंग प्रोसेस अच्छा नहीं होगा। Unaffordable will seriously hamper the introduction of 5G service in India. हमको 5G सर्विस चाहिए डेफिनेटली, बट अगर प्राइस ज्यादा रहेगा तो कोई टेलीकॉम कंपनी उसके लिए बिड नहीं करेगी और जिसके चलते हुए आप और हम जैसे लोगों को वो एडवांस्ड मिल नहीं पाएगा। यहां से अगर हम देखेंगे तो देखिए ये सब एक बढ़िया वैल्यू बन जाएगी अगर लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक आपने अपने पोर्टफोलियो में नहीं रखा है अभी तक, तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है इसको रखिए। किन लेवल पर खरीदना है आइए चलकर टेक्निकल एनालिसिस करके समझाते हैं आपको। अगर हम Vodafone आइडिया की बात करें तो देखिए Vodafone आइडिया का अगर आज का दिन का चार्ट देखें तो मॉर्निंग में काफी अच्छी स्पाइक आई थी। यहां पर देखेंगे तो करीब करीब दस रुपए सत्तर पैसे तक हाई चला गया था। उसके बाद में कंसोलिडेशन हुआ काफी और दस रुपए पंद्रह पैसे के आसपास इसका भाव क्लोज हुआ है। यहीं पर अगर इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो देखिए ये जो दो रेंज है, अगर आप इसको देखें, आपने सपोज सितंबर से लेकर अभी तक हर एक दिन एक शेयर खरीदा है तो इसका एवरेज प्राइस आपका दस रुपए चालीस पैसे के आसपास आ रहा है। इसके नीचे ये डर्ट चीप प्राइस पर मिल रहा है आपको, आपको ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा दोस्तों। जब से हमारा सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर सुनवाई हुई थी उसके बाद से इसका भाव दस रुपए चालीस पैसे के आसपास चल रहा है, जिसके चलते हुए ये लॉन्ग टर्म में एक मल्टी बैगर स्टॉक बनने की यहां से तैयारी कर रहा है। और एक बार इसने तेरह रुपए पिछहत्तर पैसे का लेवल तोड़ा तो अगला टारगेट बीस रुपए का है नियर टर्म के लिए। आप चाहे शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो चाहे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, ये स्टॉक यहां पर बहुत अच्छी तरह से पॉइज्ड है लॉन्ग टर्म की ग्रोथ के लिए।
बुलिंजर बैंड ने काफी अच्छा बाउंस दिखाया है यहां से, देखिए दस रुपए के आसपास काफी अच्छी कंसोलिडेशन हो रही है। तो एक बार ग्यारह रुपए टूटा तो अगला टारगेट बारह रुपए का। शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स बहुत अच्छी तरह से इसको अपने चार्ट पर मार्क करके रखिए, दोनों टारगेट बढ़िया निकल के आएंगे आपके इस समय। अब अगर हम यहां पर मैकडी को दिखाएं तो मैकडी के चलते हुए इसने एक अच्छा पैटर्न शुरुआत किया है। देखिए दोस्तों, मैकडी आपको अर्ली इंडिकेशन दे देता है Price से पहले ही कि मोमेंटम कैसे चल रहा है। अभी भी यहां पर मोमेंटम पॉजिटिव है, बट ये जो डिक्रीमेंट हो रही है, जो रेट जिससे गिर रहा था वो कम होता जा रहा है। ये ग्रीन कैंडल देख रहे हैं आप, चार कैंडल, ये एक बढ़िया प्रयास है जिसके चलते हुए आगे चलकर हो सकता है ये एक मल्टी बैगर स्टॉक की तरह से आपको काम कर सकते हैं। अब आगे बात करेंगे अगर हम यहां पर, तो देखिए दोस्तों लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक फंडिंग अप्रूवल होने के बाद फिर आपको हाथ नहीं लगेगा, बहुत जल्दी से ऊंचा चलेगा। जैसे एजीआर की ड्यू के बाद ऐसा हुआ था, वैसे ही पोजीशन इसकी बहुत जाएगी। Please consult financial adviser. अब देखिए हमारे हिसाब से दस रुपए के नीचे इसकी अंडर वैल्यू है, तो ये अंडर वैल्यू रेंज में अगर आपको मिलता है तो आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखिए। लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा ग्रोथ दिखाई देगा। ये आपको करंटली एक्सेप्शन वैल्यू के लेवल पर मिल रहा है। हमारा व्यू बहुत बुलिश है इस स्टॉक में। लॉन्ग टर्म में ये टेलीकॉम सेक्टर का एक दिग्गज बनेगा और नंबर वन ऑपरेटर आएगा उभर के। मैनेजमेंट ने जब से वीआई का ट्रांसफॉर्मेशन किया है बहुत फर्क पड़ा है। देखिए अभी छह महीने के अंदर से इन्होंने नंबर वन हो चुका है in terms of upload and download speed. अब कस्टमर को क्या चाहिए आज की तारीख में, ज्यादा वीडियो देखने हैं, ज्यादा डाउनलोड करना है, ज्यादा अपलोड करना है, तो वो सब ये चीज प्रोवाइड कर रहे हैं। इसलिए फंडामेंटली कस्टमर का ध्यान रखोगे तो कस्टमर अपने पाप आपके पास रहेंगे। हमारा टारगेट Vodafone आइडिया का पचास रुपए है आने वाले ढाई साल के अंदर। आप इसको बाई कीजिए, होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में ये आपको पांच गुना रिटर्न देगा। राइट लेवल पर बाई कीजिए और उसको होल्ड रखिए ताकि आपको एट द एंड आपको बढ़िया ग्रोथ स्टोरी मिले। यहां पर मार्केट में बहुत अच्छा कंसोलिडेशन चल रहा है अभी, साथ ही साथ में Vodafone आइडिया का जैसा हमने बताया दस रुपए के आसपास बहुत बढ़िया कंसोलिडेशन है। ये कंसोलिडेशन एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए, और इंटरनेट मार्केट अभी प्रेशर में है तो उसकी वजह से भी मार्केट थोड़ा सा नीचे की तरफ को चल रहा है। दोस्तों यहां पर हम आपका एक मिनट के लिए समय चाहेंगे। अगर आपके पास सिर्फ एक मिनट का टाइम है तो इस बात को सुनिएगा। अगर स्टॉक मार्केट में आपको Intraday Trading कर कर पैसे कमाने हैं तो उसके लिए हमने एक फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग वर्कशॉप असाइन की है। दस हजार रुपए की फीस है। इसमें आपको एक दिन का फुल डे वर्कशॉप मिलेगा और साथ ही साथ में आपको चौदह दिन का लाइव Day Trading हम कराएंगे साथ में, ताकि जो आपकी फीस है उससे ज्यादा आपको रिकवरी मिल जाए। तो आपको सीखने को भी मिलेगा और साथ ही साथ में हमारे साथ लाइव ट्रेड करने को मिलेगा। डेली आपको वीडियो मिलेंगे एजुकेशन पर्पस के लिए, ताकि आप देख सकें जो पेड मेंबर्स के पास जाते हैं कि कैसे आप स्टॉक मार्केट में कम पैसा लगाकर भी अच्छी तरह से पैसा कमा सकते हैं, बशर्ते आप कुछ पैरामीटर्स अपने पास रखें। और फ्यूचर एंड ऑप्शन एक बहुत बढ़िया तरीका है पैसे कमाने के लिए। अगर आपका पोर्टफोलियो 10 लाख से ज्यादा है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप इस कोर्स को प्लीज ट्राई कीजिए एक बार, उसके बाद आप अगर हमारी मंथली सर्विस चाहते हैं तो ले सकते हैं, बट ये कोर्स आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा हमारे हिसाब से। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं, चाहे उनको देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। हम आशा करते हैं आपको इस चैनल पर सीखने को मिल रहा है, और अगर कोई भी क्वेश्चन है किसी भी स्टॉक के बारे में तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए। Will be more than happy to make that video for you. जय हिंद, जय भारत।